Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए कुछ अमेजिंग से किचन टिप्स लेके आई हूँ जो आपने कभी नहीं सुने होंगे और ये किचन टिप्स आपका काम तो आसान करते ही हैं, साथ ही में आपका वक्त भी बचाते हैं। पसंद आई थोड़ी सी भी वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए लेट्स स्टार्ट. चलिए फ्रेंड्स टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो ये मैगी को लेकर है फ्रेंड्स, छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को मैगी बहुत पसंद होती है। मैगी तो आपने कई बार बना के खाई होगी, बट आज मेरे तरीके से एक बार ज़रूर मैगी बना के खाइएगा। तो यहाँ मैं पानी ले लिया है मैंने पीने का और इसमें मैं ऐड कर लूँगी तीन चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर ऐड कर लीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। इसका लम्प फ्री एक घोल रेडी कर लेते हैं हम। और ये जो मैगी है एक पैकेट में चार लोग खा सकते हैं और सभी को बहुत पसंद आता है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पानी गर्म करने रख दिया है और इसमें एक मैगी मसाला का पैकेट डाल दिया है। इसमें मैं और भी चीज़ें डालूँगी, जैसे कि मैं इसमें ऐड करूँगी चिली फ्लेक्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। और साथ ही में मैं यहाँ ऑरिगेनो और पास्ता मिक्स भी ऐड कर लूँगी, अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करिएगा। पानी जैसे बॉईल हो जाए आप इसमें मैगी ऐड कर लें और मैगी को कुक होने दें अच्छी तरह से। जब मैगी कुक होने लग जाए तब आप इसमें डाल दीजिए ये कॉर्नफ्लोर और पानी का मिक्स। तो चार से पाँच चम्मच आप डाल दीजिए और तुरंत ही आप इसे मिक्स करें, अदरवाइज़ जहाँ वो कॉर्नफ्लोर गिरता है वहीं गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए आपको ये स्टेप जल्दी जल्दी करनी है। 30 से 40 सेकंड में फ्रेंड्स ये इस तरह से गाढ़ा होने लगेगा और ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इसे ले लूँगी और गैस पे मैं पैन रख लूँगी और इस पर बटर डाल दूँगी और बटर को आपको अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेना है पैन पर। सिर्फ बीच में स्प्रेड नहीं करना है फ्रेंड्स, साइड्स में भी आपको बटर लगाना है। ये देखिए इस तरह से। और हो सके तो आप नॉन स्टिक पैन ही लीजिएगा इसके लिए फ्रेंड्स। और अब ये जो हमने मैगी बनाई है ये इस पे डाल देंगे। तो ये स्टेप आपको फटाफट करना है, अदरवाइज़ मैगी आपकी जो पॉट में आपने बनाई है उसमें ही जम जाएगी, तो इसलिए आपको तुरंत ही ये करना है। तो ये देखिए इस तरह से आपको इसको स्प्रेड कर लेना है और हमारा बेस रेडी है फ्रेंड्स। अब मैं इस पर डालूंगी पिज़्ज़ा सॉस। तो पिज़्ज़ा सॉस लगा देंगे फ्रेंड्स। मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं था तो मैंने यहाँ मेयोनीज़ और केचप को मिक्स करके इक्वल क्वांटिटी में वो मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहे तो सिर्फ केचप भी लगा सकते हैं, सिर्फ मेयोनीज़ भी लगा सकते हैं, आपको जैसे पसंद है वैसे बना सकते हैं। अब मैं इस पर डालूँगी वेजिटेबल्स। लाइक मैं यहाँ डाल रही हूँ कटे हुए प्याज, जो भी वेजिटेबल्स आपको पसंद है वो आप ऐड कर सकते हैं। कटे हुए टमाटर डाल दूँगी मैं फ्रेंड्स इस तरह से। आप स्वीट कॉर्न, बेल पेपर्स, आप पनीर भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ कैप्सिकम भी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ बन रहा है फ्रेंड्स मैगी पिज़्ज़ा। मुंह में पानी आ गया ना, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। मैगी तो आपने कई बार खाई होगी, बट इस टाइप की रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। इस पर लगा दिया है ढेर सारा मैंने प्रोसेस चीज़।
तो चीज़ डाल दिया है फ्रेंड्स और अब मैं इस पर डालूँगी फिर से चिली फ्लेक्स और ये हर्ब्स। हर्ब्स डाल दिए हैं और मेरे पास यहाँ ऑलिव्स है तो मैं ऑलिव्स डाल दूँगी। टोटली ऑप्शनल है, जो भी आपके पास है वो डाल दे और इसे धीमी आंच पर इसे कुक होने दे, कवर भी करने की ज़रूरत नहीं है। अभी बेसिकली हमें इसे ड्राई करना है। तो देखिए इस तरह से ड्राई हो जाएगा, पाँच से छः मिनट ज़रूर लगेंगे और बाद में आप इसे निकाल लें। ये देखिए, इसलिए मैंने नॉन स्टिक पैन बोला था। चलिए इसे कट कर लेते हैं और हमारा जो मैगी पिज़्ज़ा है वो रेडी है, वो भी पैन में। तो इस तरह से कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग, बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। ये देखिए, वाह, सुपर डिलीशियस है। मेरे बच्चे पीछे से बोल रहे हैं दे दो दे दो, शूट मत करो, बट मैंने ये शूट के लिए ही बनाया है, आपके लिए बनाया है फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर इस टाइप की मैगी पिज़्ज़ा बना के देखिए। मैगी तो कई बार खाई होगी। कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। ये लहसुन को लेकर है। लहसुन जब हम ज़्यादा लेके आते हैं तो ये ख़राब होने लगते हैं, इसमें कीड़े भी आते हैं, फ्रेश नहीं रहते हैं, यानी कि सूखने लगते हैं। तो इसे कैसे बचाएं, इसे कैसे स्टोर करें, उसके लिए आज एक टिप बताऊंगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, कैंडल ले लेना है और इसे जला लेना है। वैसे तो आप गैस पे भी कर सकते हैं, बट गैस ज़्यादा लग जाएगी और वेस्ट हो जाएगी, इसलिए मैं कैंडल से कर रही हूँ। लहसुन का जो नीचे का भाग है जहाँ रूट्स होते हैं वो आपको जला लेना है। इसको करने में आपको दो से तीन सेकंड लगेंगे फ्रेंड्स एक लहसुन को। इस तरह से आपको इसके रूट्स जला लेना है। ये देखिए जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ। और सारे लहसुन को आपको इस तरह से करके इसे ठंडा करना है, उसके बाद ही आपको स्टोर करना है। तो यहाँ मैंने सबको कर लिया है फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से। चलिए अब मैं इसको स्टोर करने का भी तरीका आपको बता देती हूँ। तो एक इस तरह का बॉक्स ले लीजिए आप और इसमें आपको डाल देना है दो से तीन चम्मच के करीब नमक, खाने वाला नमक आप डाल दीजिए। और लहसुन को आप ये भाग है ना नीचे रखिए इस तरह से, और ठंडे होने के बाद ही रखिएगा, अदरवाइज़ इसमें मॉइस्चर पकड़ सकता है फ्रेंड्स। तो ये भी एक टिप है आपके लिए। और इस तरह से सारे लहसुन रखने के बाद ऊपर से थोड़ा सा नमक और डाल दें। आप चाहे तो बॉक्स को इस तरह से बंद भी कर सकते हैं, पूरा बंद नहीं करिएगा, थोड़ा सा या खुला भी रख सकते हैं। जहाँ हवा आती हो वहीं इसे रखिएगा और इसे लंबे समय तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं। ना ही इसमें कीड़े पड़ेंगे, ना ही इसमें मॉइस्चर पकड़ेगा। कैसी लगी ये टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। तो ये शकरकंदी को लेकर है। इसे बिना प्रेशर कुकर, बिना पानी के कैसे इसे स्टीम करना है, ये मैंने आपको पहले मेरे वीडियो में बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो कमेंट करिएगा, मैं आपको उसका लिंक दे दूंगी। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट छिल रही हूँ मैं और बिना इसमें से कुछ शकरकंदी निकले, एकदम परफेक्ट इसके सिर्फ छिलके निकल रहे हैं। तो वो वाली टिप आप ज़रूर देखिएगा। तो शकरकंदी को आपको इस तरह से स्टीम करके आपको ये ले लेना है।
इसको छील लेना है। तो यहाँ मैंने सारी शकरकंदी को छील लूँगी फ्रेंड्स इस तरह से। और अब हमें इसे ग्रेट कर लेना है। आप चाहे तो इसे पाव भाजी स्मैशेस से भी कर सकते हैं, बट ग्रेट करेंगे तो इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं आएँगे। फ्रेंड्स, आगे मेरे चैनल पे शकरकंदी से रिलेटेड बहुत सारी रेसिपीज़, बहुत सारी अच्छी अच्छी हेल्दी टिप्स आने वाली है, तो बने रहिए मेरे चैनल पे। पसंद आए वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस तरह से आपको शकरकंदी को ग्रेट कर लेना है और इसमें जो रेशियो होते हैं ना, अगर आपको हो सके तो वो निकाल लीजिए आप। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ग्रेट कर लिया है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो पैन में दो चम्मच के करीब मैंने देसी घी ले लिया है। देसी घी में ही बनाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब घी हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे शकरकंदी और इसे अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे। जैसे हम हलवा भूनते हैं ना, उसी तरह से इसे भी भून लेना है। चार से पाँच मिनट में फ्रेंड्स आप देखेंगे कि इसने पैन छोड़ दिया है और इसमें से हल्की हल्की खुशबू भी आने लग गई है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ शकरकंदी की आपको खीर बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से जब ये हो जाए तो आप इसको दूसरे पैन में ले लें। तो मैं यहाँ थोड़ी सी बना रही हूँ, इसलिए मैं अभी पैन चेंज कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने ले लिया है थोड़ा सा पैन में और मैं इसकी खीर बनाना बताऊंगी। जब आपको लगे ये ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुका है फ्रेंड्स, इस तरह से कंसिस्टेंसी हो जाए, तब आप इसमें ऐड कर लीजिए कुछ ड्राई फ्रूट्स, ताकि ड्राई फ्रूट्स भी हल्के से रोस्ट हो जाए। तो काजू बादाम की यहाँ मैंने शेविंग्स डाल दी है और इसे भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब मैंने दूसरे माइक्रोवेव में मैंने एक बड़ा कप दूध गर्म करने रख दिया है। तो दूध जब गर्म हो जाए तभी आप इसमें डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके दूध डालिएगा, अदरवाइज़ इसमें लम्स पड़ सकते हैं। और दूध गर्म ही लीजिएगा, तो ये भी एक टिप है आपके लिए। तो ये देखिए इस तरह से मिला लीजिए और बाद में आप दूसरा जो दूध है वो भी ऐड कर लीजिए। तो यहाँ एक बड़ा सा कप भर के मैंने दूध ऐड कर लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ खीर बन रही है तो इसे अच्छी तरह से अब हमें चलाते जाना है और इसे फटाफट करने के लिए फ्रेंड्स एक और टिप है यहाँ फ्रेंड्स। तो जब बॉईल होने लग जाए तब आप इसमें ऐड कर लीजिए मिल्क पाउडर। तो यहाँ दो चम्मच मैंने मिल्क पाउडर डाला है। मिल्क पाउडर डालने से जल्दी से गाढ़ी हो जाती है खीर, इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले, लम्स लम्स नहीं होने चाहिए। और थोड़ी सी शुगर डाल दी है फ्रेंड्स, क्योंकि शकरकंदी भी स्वीट होती है, इसे थोड़ा सा ही शुगर डाला है। और इसमें केसर के स्ट्रेंड्स डाल देंगे इस तरह से। केसर है तो ज़रूर डालिएगा, इससे कलर भी आ जाता है और बहुत बढ़िया स्वाद भी। अब इसे अच्छी तरह से बॉईल करना है 10 से 15 मिनट के लिए। और ये देख सकते हैं आप, परफेक्ट हमारी बन चुकी है खीर। और यहाँ मैंने डाल दिया है इलायची और जायफल का पाउडर, ये आप एंड में ही डालिएगा। और ये परफेक्ट बन चुकी है। ठंडे होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए मैं बंद कर लेती हूँ गैस। चलिए सर्व कर लेते हैं।
तो ये देखिए परफेक्ट शकरकंदी की खीर रेडी है। छोटे बच्चों को दे आप ज़रूर, ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है, न्यूट्रिशन से भरा है। नॉर्मल राइस खीर तो आपने कई बार खाई होगी नॉर्मल खीर, इस बार शकरकंदी की खीर भी खा के देखिए और केसर और मिल्क पाउडर भी ज़रूर ऐड कीजिए, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरह से सारे टिप्स फॉलो करते हुए आप 10 से 15 मिनट के अंदर ये खीर बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी। तो कैसी लगी आपको ये खीर की रेसिपी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। देखिए एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर है, एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो कैसी लगी आपको आज की ये अमेजिंग टिप्स, थी कि नहीं ये यूज़फुल, उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा और कोई सजेशन एंड फीडबैक है तो मुझे लिखकर भेज दीजिएगा। आगे आप मेरे चैनल पे कैसे वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप मुझे बता सकते हैं। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे BEAUTY AND BRAINS channel को। Till then take care, bye bye.